बिहार इन शॉट्स सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं मीडिया से बात करते हुए कहा कि उनके पिता की सेक्रेटरी उमा देवी ने उनकी मा को यानि कि किंग महेंदर की पतनी को कई दिनों से क्याद करके रखा है और किसी से मिलने भी नहीं दे रहें जब रंजीत अपने पिता के आवास पर अपनी मा से मिलने पहुचे तो कहा गया कि उनका पूरा परिवार अव्या नहीं रहता बल्कि कहीं बाहर गया हुआ है वही अपनी मा के बारे में उन्होंने जब पता किया तो यह पता लगा कि उमा देवी जो उनके पिता की सेकरेटरी है उन्होंने किंग महेंदर की पतनी और रंजीत की मा को फदहपुर बेडी स्थित एक फार्म हाउस पर रखा है इस फार्म हाउस में उनके साथ एक और महिला भी रहती है यह जानकारी किंग महेंदर की कंपणी से जुड़े एक पूर्वे इंप्लॉई ने रंजीत शर्मा खो दी रंजीत शर्मा आगे कहते हैं कि उन्होंने बहुत कोशिश की अपने मा से मिलने की मगर उन्हें उस फार्म हाउस में नहीं गुसने दिया साथी साथ उन्होंने पुलीस की मदद भी लेनी चाही मगर पुलीस को भी उस फार्म हाउस में घुसने की इजाजत नहीं दी जा सकी आगे रंजीत शर्मा कहते हैं कि वो अपने पिता के ओफिशिल रेसिडेंस पे भी गए उनसे मिलने के लिए लेकिन उन्हें वहाँ नहीं जाने दिया गया और यहां कहा गया कि उनके पिता अब वहाँ नहीं रहते वो जब चार सवदक जंग रोड पर अपने पिता से मिलने गए थे तो वहाँ पर जो सुरक्षा कर्मी मौजूद थे उन्होंने उन्हें अंदर खुसने से रोग दिया तभी उन्हें यह ऐसास हुआ कि कुछ तो गड़बड है जब उन्होंने मामले का पता लगाया तो यहाँ पता चला कि किंग महेंदर की बिमारी का फाइदा उठाते हुए उनकी सेक्रेटरी उमा देवी लोगों को इंस्ट्रक्षन दे रही है और किंग महेंदर के नाम पर काम खरबा रही है जब रंजीत ने आगे पता करने की कोशिश की तो उनकी कोई मदद नहीं की गई रंजीत का कहना है कि वह पुलीस की मदद ले रहे हैं और वह जल्दी ही इस मामले को उजागर करेंगे उनका आरोप सीधे तोर पर अपने पिता की सेक्रेटरी उमा देवी पर है और यहाँ आरोप है किंग महेंदर की बुरी तबियत का फायदा उठाते हुए उमा देवी उनके पिता के शक्तियों का गलत इस्तमाल कर रही है और इतना ही नहीं उनकी माखो क्याद कर एक फार्माउस में बंद कर रखा है